दोस्तों नमस्कार, मैं Sandeep Chauhan E and I Guru channel में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप रेलवे का जनरल बोगी का टिकट online कैसे प्राप्त कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के बाद आपको रेलवे के काउंटर की लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और रेलवे की जनरल बोगी का टिकट आप आसानी से online प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों इस टिकट को आप मोबाइल के थ्रू आसानी से टीटी को बताकर वेरीफाई करवा सकते हैं और आसानी से बगैर किसी हेजिटेशन के जनरल बोगी के अंदर सफ़र कर सकते हैं। दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं। जैसा कि जनरल टिकट online प्राप्त करने के लिए रेलवे ने एक ऐप्स लॉन्च किया है। इस ऐप्स का नाम है uts. दोस्तों uts का पूरा नाम होता है unreserved ticket सिस्टम। जैसा कि मैं प्ले स्टोर में जाकर इस uts apps को डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करने के बाद आपको इसमें रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए आपको फ़ोन नंबर की रिक्वायरमेंट होती है। जैसा कि मैं जल्दी से इसमें फ़ोन नंबर और सारी डिटेल्स फिल करके रजिस्टर कर लेता हूँ। अब दोस्तों जैसा कि रजिस्टर हो गया है, रजिस्टर होने के बाद मैं आपको इसको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेना है। अब लॉगिन करने के बाद आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का पेज दिखाई देगा। इसमें सबसे ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पर बुक टिकट, तो दोस्तों बुक टिकट पर क्लिक करने पर ये नेक्स्ट विंडो ओपन होगी। इसमें आपको नॉर्मल बुकिंग और क्विक बुकिंग, प्लेटफॉर्म टिकट और सीजन टिकट, ये चार चीज़ें आपको दिखाई पड़ती है। इसमें सबसे पहले हमको नॉर्मल बुकिंग पर क्लिक करना होगा। नॉर्मल बुकिंग का मतलब दोस्तों ये है कि आप नॉर्मल टिकट प्राप्त करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे। नॉर्मल पर क्लिक करने पर आपको फिर से दो ऑप्शन आएंगे। इसमें सबसे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है उसमें दे रखा एंड ट्रेवल पेपरलेस, एंड दूसरा जो आता है उसमें है बुक एंड प्रिंट पेपर। तो दोस्तों यदि हमको फर्स्ट वाला टिकट चाहिए जिसमें हमको पेपरलेस की ज़रूरत है, तो दोस्तों इसमें एक और कंडीशन है। दोस्तों इसकी कंडीशन कुछ इस तरीके से है कि आपको ये टिकट प्राप्त करने के लिए स्टेशन के आसपास ही होने की ज़रूरत होगी। यदि आप स्टेशन के पाँच किलोमीटर के दायरे से दूर हैं तो आप ये टिकट बुक नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों देख के मैं इसको आगे बताता हूँ कि ये कंडीशन कहाँ पर शो हो रही है। अब मैं इसको क्लिक करूँगा। क्लिक करने पर हम बुकिंग के ऑप्शन में चले जाते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर केवल दो ही स्टेशन शो हो रहे हैं। यह स्टेशन मेरी लोकेशन से पाँच किलोमीटर के अंदर है, इसलिए ये स्टेशन शो हो रहे हैं। तो दोस्तों इसमें ये कंडीशन होती है कि आपको पाँच किलोमीटर के दायरे में ही होना पड़ेगा स्टेशन के, तभी आप ये टिकट बुक कर पाएंगे, अदरवाइज़ आप टिकट बुक नहीं कर सकते हैं।
मैं इसमें स्टेशन डालकर नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करने पर ये विंडो ओपन होगी। इस विंडो में मुझे सारी डिटेल्स फिल करनी होगी और ओके प्रेस करके पेमेंट के ऑप्शन में जाकर पेमेंट करनी होती है। तो दोस्तों इस तरह मैं पेपरलेस टिकट online प्राप्त कर सकता हूँ। अब दोस्तों जो सेकंड ऑप्शन आता है इसमें लिखा है बुकड एंड प्रिंट, जिसमें आपको पेपर की ज़रूरत होती है। दोस्तों प्रिंट वाले टिकट की ज़रूरत होगी इसके अंदर। तो दोस्तों अब ये प्रिंट वाला टिकट आपको कैसे प्राप्त करना है, तो दोस्तों इसका भी प्रोसेस मैं पूरा बता देता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने इस पर क्लिक किया है, मैं नेक्स्ट विंडो में चला गया हूँ। दोस्तों अब देखिए इसमें सारे स्टेशन दिखा रहे हैं। इसमें ऐसी कोई कंडीशन नहीं है कि पाँच किलोमीटर के अंदर होने की आपको ज़रूरत है और वही स्टेशन शो होंगे जो पाँच किलोमीटर के अंदर हैं। तो दोस्तों अब ये देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये नई कंडीशन बताता है कि आपको जो ये टिकट की ज़रूरत होगी, ये टिकट आप या तो काउंटर से ले सकते हैं या फिर स्टेशन पर लगी हुई ए टी वी एम मशीन और C O T V M machine के थ्रू ये टिकट का प्रिंट आप आसानी से ले सकते हैं। दोस्तों इसमें भी आपको लाइन में ज़रूरत नहीं, लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको ये टिकट मशीन के थ्रू स्टेशन पर मिल जाएगा। अब दोस्तों मैं स्टेशन डालकर नेक्स्ट क्लिक करता हूँ तो ये बुकिंग का ऑप्शन आ जाता है। दोस्तों इसमें भी बुकिंग का ऑप्शन सेम ही है जैसा कि मैंने आपको पहले वाली स्लाइड में बताया था, सेम वैसा ही है। तो दोस्तों आप आसानी से अपना टिकट बुक कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। यदि आपके काम का वीडियो हो तो आप इस वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर लें ताकि सभी लोगों को फ़ायदा हो सके। थैंक यू दोस्तों, thank you so much for watching my video, thank you.